Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं अपने tips के वीडियो लेके आ चुकी हूँ। क्या आपने कभी स्विच बोर्ड के ऊपर नारियल तेल डालकर देखा है? स्विच बोर्ड के ऊपर नारियल तेल डालने से हमारी किस समस्या का समाधान होगा, यह जानने के लिए वीडियो पर अंत तक बने रहें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप जो है वो धागे को लेकर है। बरसात के दिनों में अक्सर हम देखते हैं कि धागों में मॉइस्चर के कारण फंगस लग जाता है, जिसके कारण धागे काफ़ी कमज़ोर होते हैं, हो जाते हैं और जब भी हम धागे को इस्तेमाल करते हैं तो वो काफ़ी जल्दी जल्दी टूटने लगते हैं। तो इसे किस तरह से हम सेफ रखें। अगली टिप जो है वो इस तरह के रेज़र को लेकर है। अक्सर हम क्या करते हैं कि इस तरह के रेज़र को इस्तेमाल करने के बाद हम उसके कैप में इसे धोने के बाद कैप में डाल कर रख देते हैं, जिससे कि रेज़र गीला होने के कारण इसमें जंग लग जाता है। फ्रेंड्स, बरसात के दिनों में कपड़े सुखाना काफ़ी दिक्कत का काम होता है। हम वॉशिंग मशीन में कपड़े ड्राई कर लेते हैं, फिर भी इसे हम घर में टांग कर जब सुखाते हैं तो हम देखते हैं कि कपड़ों में एक बैड स्मेल आ जाती है, तो उस स्मेल को कैसे हटाएँ। फ्रेंड्स, दाल में अक्सर कीड़े लग जाते हैं, जिससे बचने के लिए हम उसमें तेज़पत्ता डालते हैं, लेकिन हमने देखा है कि तेज़पत्ता डालने के बाद भी दाल में कीड़े लग जाते हैं। तो इसे हम किस तरह से रखें कि दाल में कीड़े ना लगे, इसके लिए मैं एक टिप शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, इस तरह के फ्रेश रेज़र आजकल काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं, सभी इस्तेमाल करते हैं। इस तरह के रेज़र हम जब भी ख़रीदते हैं तो सेट में क्या होता है कि तीन से चार रेज़र मिलते हैं, लेकिन उसका कैप एक ही मिलता है। ऐसे खोल के रखने से कभी भी हम जब निकालते हैं तो हमारे हाथों को कटने का डर रहता है। तो इसे किस तरह से हम रखें कि हमारे हाथ कटे नहीं। इस तरह के रैकेट का इस्तेमाल हम मॉस्किटो को मारने के लिए करते हैं और अक्सर इसमें मॉस्किटो और गंदा फंस जाता है, जिसे हम साफ़ नहीं कर पाते हैं। तो इसे हम किस तरह से साफ़ करें, ऐसे ही tips मैं शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, देर न करते हुए मैं अपने वीडियो को शुरू करती हूँ। फ्रेंड्स, मेरी पहली टिप जो है वो धागे को लेकर है। बरसात के दिनों में हम देखते हैं कि धागे में मॉइस्चर के कारण थोड़ा सा फंगस लग जाता है, जिससे कि धागे जल्दी टूटने लगते हैं। तो उससे बचाने के लिए हम क्या करेंगे कि जब भी आप रोटी बनाएं, रोटी जब बन जाए तो जब तवा गर्म रहता है उस समय हम तवे पर धागे को इस तरह से रख देंगे। धागे को उलट पलट कर हम जब तक तवा ठंडा ना हो तब तक इसे तवे पर रहने देंगे। इससे क्या होगा कि जो भी मॉइस्चर होगा धागे में वो निकल जाएगा। तो इस तरह से हमारा धागा टूटेगा नहीं, धागा मजबूत बना रहेगा। तो आई होप आपको ये टिप पसंद आई होगी। इस तरह से आप धागे को लगभग पंद्रह बीस दिनों में एक बार तवा पे डाल दें, जिससे कि आपके धागे कमज़ोर नहीं पड़ेंगे। फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप जो है वो इस तरह के रेज़र को लेकर है। इस तरह के रेज़र को अक्सर इस्तेमाल किया जाता है और लोग क्या करते हैं कि इसे इस्तेमाल करने के बाद, धोने के बाद इसे कैप में करके रख देते हैं ताकि हाथों में कट लगने का डर न रहे। लेकिन क्या होता है, रेज़र गीला होने के कारण रेज़र के ब्लेड पर जंग लग जाता है। तो इसे जंग से बचाने के लिए हमें सबसे पहले इसे, इस रेजर को काफ़ी अच्छी तरह से सुखा लेना है। अगर आपके पास हेयर ड्रायर हो तो हेयर ड्रायर से इसे सुखा कर रख ले, नहीं तो रेज़र को किसी ऐसे जगह पर सावधानी के साथ रख के सुखाएँ कि कोई बच्चा हाथ ना लगा सके। और जब रेज़र सूख जाए तभी इसे कैप में डालें। इससे क्या होगा कि रेज़र पर जंग नहीं लगेगा और आपको कट लगने पर टेटनस होने का कोई डर नहीं रहेगा। फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप जो है वो दाल को लेकर है। अक्सर हम दालों में कीड़े ना लगे इसके लिए उसमें तेज़पत्ता डाल के रखते हैं, लेकिन क्या होता है कि तेज़पत्ता डालने के बाद भी दाल में कीड़े लग जाते हैं। हम तेज़पत्ता को सही ढंग से रखते ही नहीं है, जिस कारण से तेज़पत्ता डालने के बावजूद दाल में कीड़े लग जाते हैं और हमें लगता है कि ये वर्क नहीं करता। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि दाल के अकॉर्डिंग जितने भी तेज़पत्ता आपको लेना हो, मेरी दाल कम है तो मैंने यहाँ दो से तीन पत्ते को ही लिया है। तो इसे हम अच्छी तरह से कट करके दाल में डाल देंगे। उसके बाद दाल को हम कंटेनर में डाल देंगे। पत्ते को जब हम अच्छी तरह से तोड़ देते हैं तो क्या होता है कि तेज़पत्ता का स्मेल जो है वो निकल पाता है। तेज़पत्ता खड़ा डालने से तेज़पत्ते का कोई स्मेल नहीं निकलता है, जिसके कारण कीड़े लग जाते हैं। तो तेज़पत्ता को तोड़ के हम डाल देंगे, उसके बाद दाल को कंटेनर में डाल के उसे थोड़ा सा हिला लेंगे ताकि पत्ते जो है ऊपर नीचे अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। उसके बाद हम कंटेनर को ढक्कन लगा के रख देंगे। इसके बाद आप देखिएगा कि दाल में कीड़े नहीं लगेंगे। फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप जो है वो कपड़े को सुखाने को लेकर है। बरसात के दिनों में क्या होता है कि कपड़े हम वॉशिंग मशीन में ड्राई कर लेते हैं और उसे हम घर में ही फैला कर सुखाते हैं, जिससे कि क्या होता है कि कपड़े तो सूख जाते हैं लेकिन कपड़ों में एक बैड स्मेल रह जाती है। तो कपड़ों में बैड स्मेल ना रहे उसके लिए हम क्या करेंगे कि जिस जगह आप कपड़े को सूखने के लिए रखे हों उस जगह एक बाउल में दो से तीन चम्मच नमक रख दें। नमक क्या होता है कि मॉइस्चर और बदबू को थोड़ा एब्जॉर्ब करता है और कपड़े में कोई बैड स्मेल ना आए, इसके लिए आप कोई भी खुशबूदार अगरबत्ती जो भी आप इस्तेमाल करते हो उस अगरबत्ती को जलाकर वहाँ रख दें, जिससे कि कपड़ों से अगरबत्ती की भीनी भीनी खुशबू आएगी। तो इस तरह से अगर आप कपड़े को सुखाते हैं तो आपके कपड़े घर के अंदर सूख भी जाएँगे और उसमें कोई बैड स्मेल भी नहीं आएगी। तो आई होप आपको ये टिप भी पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, इसके साथ मैं अपने अगले टिप की ओर बढ़ती हूँ। मेरी अगली टिप जो है वह फेस रेज़र को लेकर है। फ्रेंड्स, आजकल फेस रेज़र काफ़ी पॉपुलर हो रहा है। लोग फेस के अनचाहे बाल को हटाने के लिए या आईब्रो को सेव करने के लिए इस तरह का रेज़र इस्तेमाल करते हैं। तो हम जब भी रेज़र ख़रीद के लाते हैं तो ये सेट में मिलती है। तो सेट में क्या होता है कि तीन से चार रेज़र रहते हैं, लेकिन इसका कैप एक ही दिया रहता है। और जब हम पैकेट को ओपन करते हैं तो सारे रेज़र ओपन हो जाते हैं। ऐसे हम जहाँ भी रखते हैं तो हाथ लगने से कटने का डर रहता है। तो हम क्या करेंगे कि सारे रेज़र को सेफ रखने के लिए इस तरह से एक पेपर, जितने रेज़र हो उतने पेपर लेंगे। पेपर को रेज़र के ब्लेड वाले पार्ट पर इस तरह से लपेट देंगे। और लपेटने के बाद एक रबर से इसे सिक्योर कर देंगे ताकि पेपर हिले नहीं।
इस तरह से आप अपने सारे रेजर को रखेंगे तो कभी भी हड़बड़ी में निकालने पर हाथ कटने का डर नहीं रहेगा। तो आई होप आपको ये टिप भी पसंद आई होगी। तो इसके साथ ही मैं अपने अगले टिप की ओर बढ़ती हूँ। फ्रेंड्स, आजकल इस तरह के मॉस्किटो रैकेट अक्सर हम इस्तेमाल करते हैं और इस रैकेट में ऊपर रैकेट में नेट बनी रहती है जिसमें हल्का करंट आता है। तो इसे साफ़ करने में हमें काफ़ी डर लगता है कि कहीं हाथ में करंट ना लग जाए। तो आज और इसमें मच्छर या धूल गंदगी फंस जाने के बाद ये दिखने में भी अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा वर्क भी कम करता है। तो इसे साफ़ करने के लिए हम एक पुराना कोई भी ब्रश लेंगे। ब्रश ऐसा ले जिसके ब्रसल्स सॉफ्ट हो, क्योंकि हार्ड होगी तो इसके नेट को टूटने का डर रहेगा। उसके बाद हम काफ़ी हल्के हाथों से नेट को इस तरह से रब करते हुए साफ़ करेंगे, जिससे कि धूल गंदगी भी निकल जाएगी और जो भी मरे हुए मच्छर इसमें फंसे हो वो भी निकल जाएँगे। तो बहुत ही सावधानी के साथ हम दोनों तरफ़ इसे रब करके इसे साफ़ कर लेंगे। इस तरह से आप चाहे तो डेली या सप्ताह में एक बार रैकेट को साफ़ कर लेंगे तो आपका रैकेट अच्छी तरह से वर्क करेगा, क्योंकि धूल गंदगी फंस जाने से ये अच्छी तरह से वर्क नहीं करता है। फ्रेंड्स, हमारे घर में सारे ही कमरे में इस तरह के सॉकेट होते हैं जो टाइम के साथ काफ़ी गंदे हो जाते हैं, लेकिन किचन का जो सॉकेट होता है वो कुछ ज़्यादा ही गंदा हो जाता है। और अक्सर हम इसे पानी या डिटर्जेंट से साफ़ नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि पानी से साफ़ करने से करंट लगने का डर रहता है और हर समय हम मेन स्विच ऑफ़ करके इसे साफ़ नहीं कर सकते हैं। तो मैं आज आपके साथ स्विच बोर्ड को साफ़ करने की एक टिप शेयर कर रही हूँ, जिससे मैं नारियल तेल के हेल्प से इसे साफ़ करूँगी। इससे कि ना आपको करंट लगने का डर रहेगा, ना ही आपको मेन स्विच ऑफ़ करना होगा। तो हम क्या करेंगे कि कॉटन लेंगे, कॉटन बॉल, और उसमें थोड़ा सा नारियल तेल ले लेंगे। उसके बाद हम हल्के हल्के हाथों से स्विच बोर्ड के सॉकेट्स के ऊपर इस तरह से रब करेंगे। आप देखिएगा कि जैसे जैसे आप रब करेंगे धीरे धीरे गंदगी जो है वो थोड़ा ही मेल्ट होने लगेगी और वो निकलने लगेगी। जब आप पूरा साफ़ करके देखेंगे तो आप एक तो सॉकेट भी साफ़ हो जाएगा और जितनी भी गंदगी सॉकेट पे है वो सारी गंदगी कॉटन पे आ जाएगी। तो इसे हम अच्छी तरह से रब करते हुए पूरे सॉकेट को अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। और साफ़ करने के बाद किसी सूखे कपड़े से इसे पोंछ लेंगे, क्योंकि ऑयल लगने से ये थोड़ा चिपचिपा हो जाता है और चिपचिपा रहने के कारण गंदगी जल्दी इस पर बैठेगी। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जितनी भी मैल जमी हुई है उसे हम कॉटन में लगे ऑयल से साफ़ कर लेंगे। जब पूरा स्विच बोर्ड साफ़ हो जाए तब हम क्या करेंगे, कोई सूखा कपड़ा लेंगे और सूखा कपड़ा लेने के बाद हम स्विच बोर्ड को फिर से पोंछ देंगे ताकि ऑयल जो लगा है वो निकल जाए, ताकि इस पर गंदगी जल्दी चिपके नहीं। तो इस तरह से आप चाहें तो सप्ताह में एक दिन साफ़ कर देंगे तो ऐसा करने से आपका स्विच बोर्ड हमेशा चमकता रहेगा। तो आई होप आपको टिप पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, आपको मेरे tips पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक करें और किस तरह के tips देखना चाहते हैं वो भी आप कमेंट में लिखें ताकि उससे रिलेटेड मैं वीडियो बनाकर आपको दे सकूँ। धन्यवाद।